गाइस, अगर आप मीशो से किसी प्रोडक्ट को कैश ऑन डिलीवरी में बाई किए हैं, लेकिन अब किसी रीज़न की वजह से आप उस प्रोडक्ट को रिटर्न करना चाहते हैं और आप ये भी चाहते हैं कि उस प्रोडक्ट के रिटर्न होने के बाद आपको आपका पैसा तुरंत मिल जाए, तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। सबसे पहले आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपने जो भी प्रोडक्ट को मंगवाया है उसे आप सिर्फ सात दिन के अंदर ही रिटर्न कर सकते हैं। अगर सात दिन से ज़्यादा होता है तो उसमें आपको इस तरह से नॉट अवेलेबल का ऑप्शन शो होगा, जिससे आप उस प्रोडक्ट को रिटर्न नहीं कर पाएंगे, क्योंकि मीशो की रिटर्न पॉलिसी सिर्फ सात दिन की ही होती है। तो आप सात दिनों के अंदर ही हमारे इन स्टेप्स को फॉलो करके अपने प्रोडक्ट को रिटर्न पर डाल दें। तो अब हम मीशो ऐप को ओपन कर लेते हैं और फिर my order वाले सेक्शन में आ जाएंगे। अब आपको जो भी प्रोडक्ट को रिटर्न करना है उसे ओपन कर लें और अब हम नीचे स्क्रॉल कर लेते हैं। मुझे यहाँ पर ये लिखा हुआ मिल जा रहा है, रिटर्न और एक्सचेंज ऑर्डर अवेलेबल फाइव जैन, यानी कि मुझे इस प्रोडक्ट को पाँच जनवरी के अंदर ही रिटर्न करना होगा। इसी तरह से आपको भी डेट शो होगा, आप उस डेट के अंदर अंदर प्रोडक्ट को रिटर्न पर डाल दें। तो अब हम इस पर क्लिक कर लेते हैं और अब यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन शो होंगे। तो आपको प्रोडक्ट को जिस रीज़न से रिटर्न करना है उसे यहाँ से चूज़ कर लें। हमें प्रोडक्ट को रिटर्न करना है तो हम रिटर्न को चूज़ कर लेते हैं। अगर आप एड्रेस चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप अपने एड्रेस को भी चेंज कर सकते हैं। और अब हम सबमिट कर लेते हैं। अब आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाएंगे, एक यूपीआई का और दूसरा बैंक ट्रांसफ़र का। अगर हम बैंक ट्रांसफ़र से रिटर्न करते हैं तो हमें अपना पैसा पाने में दो से सात दिन का समय लगेगा, लेकिन अगर आप यूपीआई से रिटर्न करते हैं तो आपका पैसा प्रोडक्ट के पिक होने के बाद तुरंत ही आपको मिल जाएगा। तो अब हम यूपीआई को चूज़ कर लेते हैं और फिर ऐड यूपीआई आईडी पर क्लिक करेंगे। अब मेरे मोबाइल नंबर में एक ओटीपी आएगा, उसे यहाँ पर डाल लेते हैं और फिर वेरीफाई कर लेते हैं। और अब हमें यहाँ पर यूपीआई आईडी डालना है। अगर आपको नहीं पता है कि आपकी यूपीआई आईडी क्या है तो आप यहाँ how to find UPI ID पर क्लिक कर लें और फिर आप जो ऐप यूज़ करते हैं उसे चूज़ कर लें। तो जैसे कि मैं फ़ोनपे यूज़ करती हूँ तो हम फ़ोनपे को चूज़ कर लेंगे। और अब मुझे पता चल गया है कि मेरी यूपीआई आईडी कहाँ पर है। तो अब हम अपने फ़ोनपे ऐप को ओपन कर लेंगे और अब यहाँ से अपनी यूपीआई आईडी को कॉपी कर लेंगे।
और फिर यहाँ पर पेस्ट कर लेंगे। अब वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। अब मेरा यूपीआई डिटेल्स यहाँ पर अपडेट हो गया है। तो अब हम कंटिन्यू कर लेते हैं। और अब मेरा रिटर्न रिक्वेस्ट सबमिट हो गया है। और अब यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा कि प्रोडक्ट पिकअप होने के बाद आपको 10 मिनट के अंदर रिफ़ंड मिल जाएगा। इस प्रोडक्ट को डिलीवरी बॉय आकर ले गया है। तो अब हम देख लेते हैं कि मेरा पैसा मुझे मिल गया या नहीं। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मुझे ये पैसा रिटर्न होने के तीन मिनट बाद ही मिल गया है। इसी तरह से आप भी अपने प्रोडक्ट को तुरंत रिटर्न करके अपने पैसे को तुरंत पा सकते हैं।